आलू का हलवा बनाने के लिए मैंने ये तीन मीडियम साइज के आलू उबाल कर ले लिये हैं और उन्हें कद्दू कज कर लिया है उसके साथ ही मैं ये हाफ कप ब्राउन शुगर ले रही हूं आप इसकी जगे पर चीनी ले सकते हैं नॉर्मल चीनी एक चम्मस कुटी हुई इ मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप अलूमीनियम की कड़ाई में ना बनाए आप चाहे तो लोगे की कड़ाई ले सकते हैं इसकी लिए सबसे पहले मैं गैस ओन करके इसमें दो टेबल स्टून देशी घी डालूंगी से गरम होने देंगे गैस को हमें मीडियम प्लेम पर ही रखना है और यह जो आलू हमने तब्दू कच करके रखा था हम इसे डाप अगर आपको जो चिप्स वाले आलू होते हैं वो अगर मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है उनसे हलवा बहुत अच्छा बनता है खिला खिला इसे अब हमें अच्छी तरह से बूलना है जब तक घी और आलू एक दूसरे में मिक्स ना हो जाए देखिए अब ये गी और आलू अच्छी तरह से मिक्स हो गया है अब हमें इसे अच्छी तरह से बूलना है जब तर इसका थोड़ा थोड़ा कलर चेंज ही ना होने लगे और इसको भूनने में आपको बारा से पंदरा मिनिट लग जाए ज़न से लोड़ाई गजाए लोगे जाए अबाए झाल अबत्रीम पाल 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 और पाल कर दो कर दो लिप Indonesia और खातर Cum कर दiktो कर नो हुआ। अब पूरा सा ही है कलर अलू का चेंज हो गया है अब किसे स्टेच पर हम ये डाउन शुबर डाल लेंगे आप नॉर्मल चीनी ले सकते हैं किसी भी चीनी ले सकते हैं और इसे अच्छी तरह से हमें में नेकर आप किसी के साथ हमें लाची पाउटर डाल जाएं ये अभी इतना पत्ना लग रहा है जब चीनी भीरे-धीरे गाड़ी हो भी हमारा शीरा भी गाड़ा हो जाएगा करना भी तार्ची शूंच नेकर भी इतनागर में मैंoffनी आप कहने ये पुआ ककियें ये अरश चीनी खहास्टा पिराये ये ये yaş़तुनर मिया जाएगे, अमेंगे जाते हो नेकर खिः गीर थोड़ने तरह कमनें तरह ठोलना हमारा हलवा अब पूरी तरह से रैडी है देखे ये घी छोड़ने लगा है अब मैं इसमें थोड़े से कटे हुए बादान डाल रही हूँ आप अपके पतल के ड्राइपूट्स डाल सकते हैं अब आप इसे बनाईए और अपनी फीडबेक शालनी इस कोकिंग बग केचिन में देना मत भूलिए बाब आए बादाब कर दो मैं आपके पतल के ला जादान। आपके चयए जाचाओ से कहींaser लगऑशना सकते हैं झाल